हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है how to send automated Outlook email and SMS to new LinkedIn leads. तो आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे हम LinkedIn lead ads, Office 365 मतलब माइक्रोसॉफ्ट Outlook और Twilio जो कि कम्युनिकेशन एपीआई है, इन तीनों को कनेक्ट कर सकते हैं कि जैसे LinkedIn लीड एड से कोई नई लीड आपको रिसीव होगी आपके लीड फॉर्म रिस्पॉन्सेज से, तो ऑटोमेटिकली सेम लीड को माइक्रोसॉफ्ट Outlook एक मेल भेज देगा और सेम लीड को हम एक टेक्स्ट मैसेज भी भेज सकते हैं Twilio की मदद से। अब यह पूरी प्रोसेस हम ऑटोमेट कर देंगे Pabbly Connect की मदद से LinkedIn, ऑफिस 365 और Twilio के बीच में कनेक्शन एक इंटीग्रेशन बना के। इसमें हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी LinkedIn lead ads, हमारी फर्स्ट एक्शन एप्लीकेशन होगी माइक्रोसॉफ्ट Outlook और हमारी लास्ट एक्शन एप्लीकेशन होगी Twilio, जिसकी मदद से हम हमारी लीड को एक टेक्स्ट मैसेज भेजेंगे। तो आप कैसे बना सकते हो इस पूरे ऑटोमेशन को, कैसे कनेक्ट कर सकते हैं इन एप्लीकेशंस को, आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे।
तो चलिए बनाते हैं कैसा automation LinkedIn lead ads, Microsoft Outlook और Twilio के बीच में कि जैसे LinkedIn लीड एड्स से कोई नई लीड आपको रिसीव होगी तो ऑटोमेटिकली सेम लीड को आप एक मेल भेज सकते हैं Outlook की मदद से और सेम लीड को आप एक टेक्स्ट मैसेज भी भेज सकते हैं Twilio की मदद से, जो कि एक कम्युनिकेशन एपीआई है। अब ये पूरी प्रोसेस हम ऑटोमेट करेंगे Twilio, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 365 और LinkedIn lead ads के बीच में कनेक्शन एक इंटीग्रेशन बना के। तो चलते हैं न्यू टैब पे। आप देख सकते हैं यह है Pabbly का लैंडिंग पेज। Pabbly एक बहुत ही अमेजिंग सॉफ्टवेयर है जहाँ आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को कनेक्ट इंटीग्रेट कर सकते हैं। अगर आप एक नई यूजर हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे 100 फ्री टास्क ऐसा ऑटोमेशन क्रिएट करने के लिए। अगर आप एक एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो सिंपली क्लिक करिएगा साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होंगी Pabbly की ये पांच मिनट एप्लीकेशंस। आज हमको यूज करना Pabbly Connect का, तो क्लिक करेंगे हम एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे क्लिक करते ही अब हमारे सामने ओपन होगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे आने के बाद आपको जाना है राइट हैंड साइड पे, क्लिक करना है इस ब्लू बटन पे, क्रिएट वर्कफ्लो पे, और एक नया वर्कफ्लो आपको यहाँ पे बनाना है। जैसे आप क्रिएट वर्कफ्लो पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जहां आपको इस वर्कफ्लो को एक नाम देना है। तो मान लीजिए मैं इसे नाम देता हूं send automated Outlook emails and SMS to new LinkedIn leads. आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कोई और भी नाम दे सकते हैं। इसके बाद आपको चूज करना है वो पर्टिकुलर फोल्डर जिसमें आप ये नया वर्कफ्लो बनाना चाहते हैं। फोल्डर चूज करने के बाद क्लिक करना आपको क्रिएट पे, और जैसे आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे अब आपके सामने ओपन होंगे ये दो इंपॉर्टेंट बॉक्सेस जिनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली जो पूरा ऑटोमेशन आज हम बनाने वाले हैं वो इन दोनों प्रिंसिपल्स या कॉन्सेप्ट्स पर बेस्ड होते हैं। इनकी डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन्स, मतलब जब ऐसा हो, तो एक्शन कहता है डू दिस, मतलब ऐसा कर दो।
अब ट्रिगर और एक्शन को और अच्छे से समझने के लिए हमको जानना होगा कि आज का हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, मतलब आज हम करना क्या चाहते हैं। तो मान लीजिए एग्जांपल के लिए कि मेरी एक कंपनी है और वो कंपनी मैंने अभी-अभी ओपन करी है, तो उसकी मार्केटिंग करने के लिए मैंने LinkedIn पे एक लीड फॉर्म बना के रखा है। आप देख सकते हैं ये है मेरा लीड फॉर्म। अब जैसे कोई पर्सन इस फॉर्म को फिल करता है और कोई नई लीड जनरेट होती है तो ऑटोमेटिकली मैं सेम लीड को एक मेल भेजना चाहता हूं माइक्रोसॉफ्ट Outlook की मदद से, और फिर इसी लीड को मैं एक टेक्स्ट मैसेज भी करना चाहता हूं उनके फोन नंबर पे। तो टेक्स्ट मैसेज करने के लिए जो एप्लीकेशन आज हम यूज करेंगे वो है Twilio। तो देखिए जो हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी वो होगी LinkedIn lead ads. जैसे ही इस पर कोई नई लीड हमको रिसीव होगी हमारा वर्कफ्लो ट्रिगर होगा और Outlook से सेम लीड को एक मेल जाएगा और फिर Twilio से सेम लीड को एक टेक्स्ट मैसेज भी चला जाएगा। तो चलते हैं हम वापस Pabbly Connect पे। सबसे पहले चूज करेंगे हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन जिसका नाम है LinkedIn lead gen forms. यहां से मैंने चूज करी अपनी ट्रिगर एप्लीकेशन और ट्रिगर इवेंट हमारा होगा new lead gen form response. मतलब जैसे ही इस पे कोई नया फॉर्म रिस्पॉन्स हमको रिसीव होगा इंस्टेंटली हमारा वर्कफ्लो ट्रिगर होगा। और सबसे पहले हमारी फर्स्ट एक्शन एप्लीकेशन मतलब माइक्रोसॉफ्ट Outlook से क्या होगा, सेम पर्सन को सेम लीड को एक मेल चला जाएगा। तो हमारी फर्स्ट एक्शन एप्लीकेशन होगी ऑफिस 365, एक्शन इवेंट हमारा होगा सेंड मेल। और जो हमारी लास्ट एक्शन एप्लीकेशन होगी वो होगी Twilio, जिसकी मदद से हम सेम लीड को एक टेक्स्ट मैसेज भेजेंगे। तो ऐसा मैं चूज करूंगा अपनी लास्ट एक्शन एप्लीकेशन और एक्शन इवेंट हमारा होगा सेंड SMS मैसेज। अब देखिए Twilio, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 365 और LinkedIn के बीच में कोई भी डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, इसलिए हम यूज कर रहे हैं Pabbly Connect का। तो सबसे पहले LinkedIn लीड फॉर्म का अकाउंट मैं कनेक्ट करूंगा Pabbly Connect से। तो क्लिक करना आपको कनेक्ट पे, जाना है ऐड न्यू कनेक्शन पे और click connect connect with LinkedIn lead gen forms. अब मेरा अकाउंट ऑलरेडी लॉग्ड इन है न्यू टैब पे, तो यहाँ पे आपको ईमेल और पासवर्ड करना प्रोवाइड, और जैसे आप साइन इन पे क्लिक करेंगे आपका LinkedIn का अकाउंट कनेक्ट हो जाएगा Pabbly Connect से। और देखिए मेरा अकाउंट यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। अब अकाउंट कनेक्ट होती सबसे पहले मेरे को अकाउंट चूज करना है। तो देखिए मेरे पास तीन अकाउंट है, इनमें से एक अकाउंट मैंने यहाँ पे चूज कर लिया जिस पे मैंने lead generation फॉर्म क्रिएट करके रखा है। इसके बाद आपको फॉर्म सिलेक्ट करना है जिसका रिस्पॉन्स आप कैप्चर करना चाहते हैं Pabbly Connect के पास। तो देखिए इस अकाउंट पे मैंने कई सारे लीड फॉर्म बना के रखे हैं, पर जो आज जिस फॉर्म पे मैं काम कर रहा हूं उसका नाम है सैंपल lead generation फॉर्म। अब जैसे कोई पर्सन इस फॉर्म को फिल करेगा तो ऑटोमेटिकली उसका रिस्पॉन्स Pabbly Connect अपने पास यहाँ पे कैप्चर कर लेगा। तो देखिए ये है मेरा वो फॉर्म, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था। अब कोई पर्सन इस फॉर्म को फिल करेगा, अप्लाई नाउ पर क्लिक करेगा तो ऑटोमेटिकली उसकी डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा। इस फॉर्म का name sample lead generation form है जो मैंने चूज किया है Pabbly Connect पे। तो चलिए फॉर्म में यहाँ पे करता हूं फिल। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं फिल करूंगा ईमेल एड्रेस। तो मान लीजिए ईमेल एड्रेस है Demo at the rate Pabblytudes dot com और इसके बाद यहाँ पे हमने डमी कॉन्टैक्ट नंबर भी कर दिया है प्रोवाइड। अब जो फर्स्ट नेम है, लास्ट नेम और जो कंपनी का नेम है, यहाँ पे हमारे अकाउंट ने डिफॉल्ट वैल्यू फेच कर ली है जो मैंने LinkedIn के अकाउंट पे फिल करी थी, क्योंकि मैं आपको यहाँ पे एक टेस्ट सबमिशन करके दिखा रहा हूँ। अगर आप इसको रियल टाइम में रन करेंगे इस एड को, तो जो फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और कंपनी नेम है वो भी हमको यहाँ पे फिल करने का ऑप्शन मिलेगा। पर यहाँ पे मैं आपको टेस्ट करके दिखा रहा हूँ, टेस्ट सबमिशन करके दिखा रहा हूँ, इसलिए यहाँ पे डिफॉल्ट वैल्यू हमारे सिस्टम ने कर ली है डिटेक्ट। अब जैसे मैं सबमिट पे क्लिक करूंगा, उस फॉर्म को यहाँ पे फिल करूंगा। अब मैं जाऊंगा वापस Pabbly Connect पे क्लिक करूंगा, सेव एंड सेंड टेस्ट की बटन पे, तो देखिए जो भी डिटेल्स मैंने यहाँ पे फिल करी थी फॉर्म सबमिशन में, वो Pabbly Connect अपने पास यहाँ पे कैप्चर कर ली है। तो ये था हमारे फॉर्म का नेम, ये थी पर्सन की मेल आईडी, ये था उनका कॉन्टैक्ट नंबर, फर्स्ट नेम था पर्सन का Pabbly और लास्ट नेम था ये। इसका मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ इंटीग्रेशन है वो वर्क कर रहा है। हमने LinkedIn के अकाउंट को सक्सेसफुली कनेक्ट कर दिया Pabbly Connect से। अब जैसे LinkedIn लीड जेन फॉर्म पे कोई नई लीड जनरेट होगी, कोई नया फॉर्म सबमिशन हमको रिसीव होगा, तो इंस्टेंटली उसकी डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा। अब सेम लीड को हम एक मेल भेजना चाहते हैं ऑफिस 365 की मदद से, तो जो Outlook का अकाउंट है अब वो मैं कनेक्ट करूंगा Pabbly Connect से, जिससे मेरे को मेल भेजना है। तो क्लिक करना आपको कनेक्ट पे, जाना आपको ऐड न्यू कनेक्शन पे और क्लिक करना connect with ऑफिस 365। अब मेरा अकाउंट ऑलरेडी लॉग्ड इन है न्यू टैब पे, तो यहाँ पे सिर्फ मेरे को एक्सेस प्रोवाइड करनी है Pabbly Connect को ऑफिस 365 से कनेक्ट करने के लिए। और जैसे मैंने यहाँ पे एक्सेप्ट पे क्लिक किया है, ऑफिस 365 का अकाउंट कनेक्ट हो चुका है Pabbly Connect से। अब देखिए हमारा ऑथराइजेशन यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है। अब अकाउंट कनेक्ट होते ही सबसे पहले हमको फिल करना है सब्जेक्ट, मतलब जो मेल हम हमारे कस्टमर्स, हमारे लीड्स को भेजना चाहते हैं, उस मेल का जो सब्जेक्ट है, जो बॉडी कंटेंट है, वो डिटेल्स हमको यहाँ पे करनी है फिल। तो सबसे पहले मैं फिल करूंगा यहाँ पे सब्जेक्ट। तो देखिए ये है हमारे मेल का subject, response received, content type हम रखेंगे प्लेन टेक्स्ट, फिर आता है बॉडी कंटेंट। तो जो मेल आप अपने कस्टमर, अपने लीड्स को भेजना चाहते हैं, उसका जो पूरा बॉडी है, कंटेंट है, वो आपको यहाँ पे करना है फिल। तो चलिए यहाँ पे मैं ड्राफ्ट कर देता हूँ एक मेल जो मैं अपनी लीड को भेजना चाहता हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने एक मेल कर दिया draft. Hello, we are glad to receive your response. Our team is soon going to connect with you and will explain you about all the exciting offers. Thank you team PSP. और हेलो के बाद हम यहाँ पे मैप कर देंगे हमारे कस्टमर का, हमारी लीड का नेम। अब देखिए ये मैं कैसे करूंगा, मैपिंग का मतलब क्या होता है? मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पॉन्स हमको मिला है प्रीवियस स्टेप से, हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन से, इसी रिस्पॉन्स का यूज मैं यहाँ पे कर लूंगा, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। इस प्रोसेस को हम कहते हैं मैपिंग। तो देखिए मैपिंग कैसे की जाती है, जैसे आप इस ब्लैंक फील्ड पे क्लिक करेंगे तो LinkedIn जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी, हमारी प्रीवियस स्टेप थी, वो आपको यहाँ पे दिख रही होगी। इसके ड्रॉप डाउन पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो जो भी रिस्पॉन्स आपको मिला था आपके ट्रिगर एप्लीकेशन से, वो पूरा आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो यहाँ से हम मैप कर देंगे उस लीड का फर्स्ट नेम, तो फर्स्ट नेम था लीड का पेबली, इसको मैंने यहाँ पे कर दिया मैप कुछ इस तरीके से। अब आपके मन में एक सवाल जरूर आ रहा होगा कि ये मैपिंग का मतलब क्या होता है और इसका यूज मैंने यहाँ पे क्यों किया, क्यों मैंने आधा डेटा टाइप किया मैनुअली पर जो पर्सन का नेम है उसको मैंने मैप किया। तो देखिए मैंने यहाँ पे लीड का नेम मैप इसलिए किया है क्योंकि जो भी डेटा हम यहाँ पे मैप करते हैं वो डेटा ऑटोमेटिकली न्यू डेटा से हो जाता है चेंज। अब जैसे LinkedIn लीड एड से कोई नई लीड आपको रिसीव होगी तो ऑटोमेटिकली नई लीड का जो नेम है वो यहाँ पे अपने आप आके हो जाएगा अपडेट, हमारा वर्कफ्लो होगा ट्रिगर और सेम लीड को उन्हीं के नेम से एक मेल हो जाएगा रिसीव। और जो डेटा मैंने टाइप किया है मैनुअली ये डेटा रहेगा हमेशा स्टैटिक या परमानेंट, ये डेटा कभी चेंज नहीं होगा, इसलिए मैपिंग करना होती जरूरी प्रोसेस। ऐसी जो रेसिपिएंट ईमेल एड्रेस है जिस पर्सन को हम मेल भेजना चाहते हैं उनकी मेल आईडी भी मैं यहाँ पे कर दूंगा मैप। तो पर्सन की मेल आईडी क्या थी, जैसे मैं यहाँ पे एट द रेट सर्च करूंगा तो ये थी पर्सन की मेल आईडी, उस लीड की मेल आईडी जिन्हें हम एक मेल भेजना चाहते हैं। अब देखिए मैं क्लिक करता हूं save and send test request की बटन पे और आप देखेंगे सेम लीड को ऑटोमेटिकली एक मेल हो जाएगा रिसीव। और देखिए यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है। तो चलते हैं हम इस पर्सन की मेल आईडी पे और चेक करते हैं क्या हमको यहाँ पे कोई मेल रिसीव हुआ है या नहीं। और देखिए यहाँ पे हमको एक मेल रिसीव हो चुका है, hello Pabbly, we are glad to receive your response. और वही पूरा मेल जो मैंने ड्राफ्ट किया था, थैंक यू टीम पीएसबी। इसका मतलब जो हमारी फर्स्ट एक्शन एप्लीकेशन है वो सही से काम कर रही है। Outlook की मदद से सेम लीड को यहाँ पे एक मेल जा चुका है, रिसीव हो चुका है, आपने देखा अभी अभी। अब यही लीड को मैं एक टेक्स्ट मैसेज भेजना चाहता हूँ Twilio की मदद से। तो चलते हैं हमारी आखिरी एक्शन एप्लीकेशन पे और Twilio का अकाउंट अब मैं कनेक्ट करूंगा Pabbly Connect से। तो क्लिक करना आपको कनेक्ट पे, जाना एड न्यू कनेक्शन पे और एड न्यू कनेक्शन पे जाते ही आपसे पूछेगा अकाउंट एसआईडी, ऑथराइजेशन टोकन और फिर से अकाउंट एसआईडी। अब ये आपको कहां से मिलेगी, इसके लिए आपको जाना है Twilio के अकाउंट पे। जैसे आप Twilio के अकाउंट के डैशबोर्ड पे जाएंगे, स्क्रॉल डाउन करेंगे नीचे तो अकाउंट इन्फो पे आपको यहाँ पे सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, जैसे कि अकाउंट एसआईडी और ऑथराइजेशन टोकन। ये आपको कॉपी करना है, यहाँ पे करना है पेस्ट और जैसे आप सेव पे क्लिक करेंगे आपका Twilio का अकाउंट कनेक्ट हो जाएगा Pabbly Connect से। अब ये स्टेप मैं पहले ही कर चुका हूं, तो मैं क्लिक करूंगा सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन पे, क्लिक करूंगा सेव पे और Twilio का अकाउंट यहाँ पे मेरा कनेक्ट हो जाएगा Pabbly Connect से। अब सबसे पहले आता है बॉडी ऑफ द SMS. जो आप अपनी लीड को SMS भेजना चाहते हैं उसकी जो पूरी बॉडी है वो आपको यहाँ पे करनी है ड्राफ्ट। तो यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ एक मैसेज जो मैं अपनी लीड को भेजना चाहता हूँ। अब देखिए मैंने मेल पे क्या लिखा था, मेल पे मैंने लिखा था thank you for your response और मेरी टीम आपसे जल्द से जल्द कनेक्ट करेगी। अब मैं जो टेक्स्ट मैसेज अपनी लीड को भेजूंगा इसमें मैं अपने ऑफर्स के बारे में बताना चाहता हूं अपनी लीड्स को। तो यहाँ पे जो मैं टेक्स्ट मैसेज टाइप करूंगा, बॉडी ऑफ द SMS टाइप करूंगा, इसमें मैं अपने इंफॉर्मेशन दूंगा ऑफर्स के बारे में। तो यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूं एक मैसेज।
तो देखिए यहाँ पे मैंने टाइप कर दिया एक मैसेज ऑफर्स के बारे में इंफॉर्मेशन देने के लिए, और हेलो के बाद वापस हम यहाँ पे मैप कर देंगे उस लीड का फर्स्ट नेम। तो लीड का फर्स्ट नेम क्या था, वापस मैं सर्च करूंगा यहाँ पे डेटा, ये था लीड का फर्स्ट नेम, इसको मैंने यहाँ पे कर दिया है मैप, और जो पूरा बॉडी ऑफ द SMS है वो भी मैंने यहाँ पे कर दिया है टाइप। इसके बाद आता है सेंडर्स नंबर। तो देखिए Twilio हमको एक सेंडर्स नंबर भी प्रोवाइड करता है। तो चलते हैं हम Twilio के अकाउंट पे, ये है सेंडर्स नंबर, इसको मैं करूंगा कॉपी, वापस जाऊंगा Pabbly Connect पे, यहाँ पे इसको करूंगा पेस्ट। इसके बाद आता है रेसिपिएंट नंबर। अब जो लीड का कॉन्टैक्ट नंबर है वो कॉन्टैक्ट नंबर भी मैं यहाँ पे कर दूंगा मैप। तो वापस जाऊंगा मैं LinkedIn लीड फॉर्म पे, और ये था लीड का कॉन्टैक्ट नंबर, इसको भी मैंने यहाँ पे कर दिया है मैप। अब जैसे मैं save and send test request के बटन पे क्लिक करूंगा, ऑटोमेटिकली सेम नंबर पे सेम लीड को एक टेक्स्ट मैसेज हो जाएगा रिसीव। अब यहाँ पे भी मैंने मैपिंग का यूज इसलिए किया है क्योंकि जब भी LinkedIn लीड एड से कोई नई लीड आपको रिसीव होगी तो ऑटोमेटिकली जो लीड का कॉन्टैक्ट नंबर है वो यहाँ पे आके हो जाएगा अपडेट, जो नेम है वो यहाँ पे आके हो जाएगा अपडेट, अपने आप हमारा वर्कफ्लो काम करेगा और सेम लीड को एक टेक्स्ट मैसेज भी हो जाएगा रिसीव। इसलिए मैंने यहाँ पे यूज किया है मैपिंग का। मैपिंग इसलिए इंपॉर्टेंट प्रोसेस होती है क्योंकि जो पूरा वर्कफ्लो है, पूरा automation है, केवल आपको एक बार बनाना है, इसके बाद की सारी प्रोसेस Pabbly Connect ऑटोमेटिकली कर लेगा। अब हम क्लिक करते हैं save and send test request की बटन पे, और देखिए यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पांस रिसीव हो चुका है। इसका मतलब सेम पर्सन को, सेम लीड को एक टेक्स्ट मैसेज भी हो चुका है रिसीव। और देखिए ये है वो message. Hello Pabbly, we hope this message finds you well. We are thrilled to share some fantastic news with our valued customer. Get ready for a wave of excitement with our latest offers. Regards team PSB. इसका मतलब जो automation हमने बनाया है वो सही से काम कर रहा है। सिंपली तीन स्टेप में हमने पूरा automation बना दिया जो वर्क करेगा हर दस मिनट में, क्योंकि LinkedIn लीड जेन फॉर्म्स और Pabbly Connect के बीच का कनेक्शन एक पोलिंग बेस्ड कनेक्शन है। तो जो हमारे वर्कफ्लो का ट्रिगर है वो हर दस मिनट में जाके LinkedIn लीड से नई डिटेल्स करेगा फैच और ऑटोमेटिकली सेम लीड को ऑफिस 365 की मदद से एक मेल भेज देगा और Twilio की मदद से एक टेक्स्ट मैसेज चला जाएगा। तो अगर आप भी इस वर्कफ्लो का यूज करना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां आप इसे बड़ी आसानी से कर सकते हैं इस्तेमाल।
सिर्फ यही नहीं, आप और भी एप्लीकेशन के इंटीग्रेशन Pabbly Connect की मदद से बना सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई क्वेरीज है, आपके कोई डाउट्स है, तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.